नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी। मैं विनय तिवारी एक बार फिर आपके अपने परिवार ssc adda247 में हार्दिक स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं और आशा करता हूं आप सब लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे और स्वस्थ होंगे और अपनी पढ़ाई लिखाई को बहुत अच्छे तरीके से कर रहे होंगे। तो सभी साथी एक बार जल्दी से जुड़ जाइए और सेशन को, हाँ जी, very good evening, very good evening, हाँ जी, 1 2 3 4 सीरीज चल रही है। <laughs> चलो कोई बात नहीं, सभी दोस्त सभी साथी एक बार यहाँ पर जल्दी से जुड़ जाएंगे। सेशन को जितना ज़्यादा आप शेयर कर सकते हैं शेयर कर दीजिए, जितना ज़्यादा आप लाइक कर सकते हैं लाइक कर दीजिए। और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ठीक है ना, और जुड़ जाएं आप हमारे साथ, जिससे हम लोग सेशन को क्या कर सकें, स्टार्ट कर सकें। तो देखो, आप लोग को पता है कि आप लोग के लिए जो ये वाली क्लास होती है रात की 10 बजे की, इस क्लास में हम लोग बहुत अच्छे तरीके से चीज़ों को कवर कर सकते हैं, ठीक करते हैं। तो सुनिए, अब आप लोग रोज पूछ रहे थे ना सर टॉपिक वाइज, चूंकि चल रहा था, हमने लास्ट वीक टॉपिक वाइज नहीं किया, कल से टॉपिक वाइज स्टार्ट कर रहे हैं। कल से again topic wise, again topic wise, again topic wise start कर रहा हूं मैं, ठीक है। और कल का जो टॉपिक है वो ऑर्डर रैंकिंग, जिससे आप लोग के हर ऑर्डर एंड रैंकिंग है, ठीक है। पूरा टॉपिक बता रहा हूं, कल का ऑर्डर रैंकिंग है। उसके बाद जो अगला टॉपिक है वो है आपका सिटिंग अरेंजमेंट का है, अरेंजमेंट का, उसके बाद नॉन वर्बल, उसके बाद क्या है मेरे दोस्तों, नॉन वर्बल पार्ट है 2 दिन। नॉन वर्बल में आपके पेपर फोल्डिंग, कटिंग, ये सारी चीजें आती हैं। हाँ, 2 फरवरी को है ना बेटा, तो सोनू अच्छा हाँ एक काम करना, आप मेरे को ना जीडी के सारे पेपर सेंड कर देना, तो मैं उसके क्वेश्चंस आप लोग को करा दिया करूंगा कभी कभी, ठीक है, डन है। हाँ राम राम बेटा, आप सभी लोगों को very good evening, Radhe Radhe and Ram Ram, ठीक है। <coughs> तो इस तरीके से आप लोग को आ, हम लोग कल से टॉपिक वाइज अगेन स्टार्ट करेंगे और कल का टॉपिक हमारा ऑर्डर एंड रैंकिंग का रहेगा। क्लियर है सभी लोग को? तो ऑर्डर रैंकिंग के टॉपिक को जितने भी कष्ट हैं कि तुम लोग क्रम से बैठ पाते हो नहीं बैठ पाते हो, टोटल कितने लोग हैं, इन सारी चीज़ों में, हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल बहुत अच्छा होगा बेटा, हाँ जी खुश रहना अंशु, बहुत अच्छा होगा, ठीक है। चलिए अच्छा, तो अगर आप लोगों ने अभी तक अड्डा 24/7 की ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो ऐप को डाउनलोड अवश्य कर लें आप सभी लोग।
और ऐप में जो डेली क्विज और सब्जेक्ट वाइज सारी चीज़ें होती हैं उनको ज़रूर कर लिया करिए। अगर आपने SSC adda 247 YouTube channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ठीक है मेरे दोस्तों। चलिए देखो कल का टॉपिक है ये, कल का, कल की जो है, कल का जो टॉपिक है ये कल की क्लास है, ऑर्डर एंड रैंकिंग कल का टॉपिक होगा आप लोग का। तो सेम टाइम पे जब हम कल मुलाकात करेंगे तो हम लोग ऑर्डर रैंकिंग के टॉपिक में मिलेंगे, ठीक है ना। आज आज खाली और प्रैक्टिस करेंगे, बाकी अब हम लोग टॉपिक वाइज ही लेकर चलेंगे। तो चलिए सबसे पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, निकालिए और बताइए इसका क्या आंसर आएगा। जी मेरे दोस्तों निकाल करके बताइए इसका क्या रिस्पॉन्स आएगा, जल्दी से निकालिए और बताइए। हाँ खुश रहो बेटा, खुश रहो किट्टू, खुश रहो। हाँ जी Sandhya, Kittu, Somir, Anshu, Vineet, SSC lover, fact to start, सभी लोग को वेरी गुड इवनिंग। बताइए किसको पार्टी चाहिए भैया? पार्टी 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 मत कर, समझ गए। <laughs> चलो अगला क्वेश्चन देखिए और निकालिए इस क्वेश्चन का क्या आंसर आएगा मेरे दोस्तों। जिन्होंने अभी तक सेशन को शेयर नहीं किया शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए यहां पर आ जाइए। आपसे यहां पर बोला है ट्रायंगल है, ठीक है, ट्रायंगल यानी थ्री, ट्रायंगल बोले तो थ्री, ट्रायंगल बोले तो थ्री, ठीक है, थ्री। उसके बाद अगर मैं बात करूं तो ट्रायंगल के बाद क्या आएगा, समलंब है, षटभुज है, त्रिभुज, सप्तभुज, पंचभुज, तो समलंब आ जाएगा ना। देखो थ्री के बाद वन, मतलब लाइंस बढ़ती जा रही हैं आप लोग की, तो थ्री के बाद one, this one, this one, यानी बी आंसर बिल्कुल गलत है, थ्री वन आ जाएगा। उसके बाद जो आता है आपका पंचभुज, समलंब जो होता है, ट्रेपेजियम जो होता है वो चार लाइन का हो गया, त्रिभुज, फिर समलंब हो गया, समलंब त्रिभुज होता है ना, समलंब भी त्रिभुज, चार लाइन नहीं बोल रहा हूँ, समलंब भी त्रिभुज होता है ना आपका, समलंब त्रिभुज जो होता है आपका, ठीक है। उसके बाद देखो अगर हम बोले पेंटागन, पेंटागन के बाद यानी पांच नंबर, अब पांच नंबर इसमें भी है, इसमें भी है। पेंटागन के बाद क्या आएगा आपका, हेक्सागन यानी षटभुज, यानी दो, ये काट दो, <coughs> यानी आपका आंसर <coughs> एक नंबर आ जाएगा। सबका गलत आंसर आया है, आपका आंसर ऑप्शन नंबर ए है मेरे सिरों। आपका आंसर क्या है मेरे दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग की स्क्रीन पर है। दी गई सीट को मोड़कर एक घर बनाया जाता है, इस प्रकार बने घर में डॉलर चिन्ह वाले फलक के विपरीत फलक पर कौन सा चिन्ह होगा, यानी डॉलर के अपोजिट कौन सा चिन्ह आएगा आपको निकाल करके बताना है। डॉलर के विपरीत कौन सा चिन्ह आएगा आपको निकाल करके बताना है। सभी लोग शेयर जरूर कर दीजिएगा सेशन को जिन्होंने शेयर नहीं किया है।
लाइक कर दीजिएगा बिल्कुल जिन्होंने लाइक नहीं किया। चलिए देखते हैं यहाँ पर, यहाँ पर देखते हैं तो एंड का अपोजिट ये साई है, उन्होंने पूछा है डॉलर के अपोजिट, तो डॉलर, डॉलर कहाँ है, डॉलर के अपोजिट ये सिग्मा वाला, तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी आ जाएगा। क्लियर है सभी को? बहुत सही। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए, नेक्स्ट क्वेश्चन। इसे कहते हैं लेटर सीरीज। इसे क्या कहते हैं मेरे दोस्तों, लेटर सीरीज कहते हैं। निकालिए और बताइए इस लेटर सीरीज का क्या आंसर बनेगा। हम्म क्वेश्चंस इंग्लिश और हिंदी। हाँ जी बेटा, हाँ SSC के सारे एग्जाम्स के पेपर बाइलैंग्वेज आते हैं। हाँ SSC एस्पिरेंट, हाँ क्यों, क्या हो गया रेनुआ, नेट क्यों नहीं चल रहा है? चलिए यहाँ पर आ जाइए, यहाँ पर देखने की कोशिश करिए कैसे आएगा। देखो बी से डी, डी से एफ, मतलब दो से चार, चार से छः, छः से क्या आ जाएगा, आठ आ जाएगा, यानी एच आ जाएगा। छः से आठ आ जाएगा यानी एच आ जाएगा, एच ये रहा, ठीक है, एच। उसके बाद एक्स से टी, चौबीस से बीस माइनस चार, बीस से सोलह माइनस चार, अब माइनस चार, तो सोलह में से जब माइनस चार करेंगे तो बारह आएगा ना, ये भी काट दो, आपका आंसर बी वाला बन जाएगा। क्लियर है? तो एच एल, ठीक है, ये आपका बी वाला आंसर बन जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन निकाल करके बताइए क्या आंसर बनेगा। अगला क्वेश्चन निकाल करके बताएंगे क्या रिस्पॉन्स बनेगा, जल्दी से निकालिए और बताइए। एट अगर सेवेंटी वन से रिलेट कर रहा है, हाँ, तो ऐसे टेन किससे रिलेट करेगा और थर्टीन किससे रिलेट करेगा। हम्म, दस का स्क्वायर प्लस सात, ओके। हम्म, चलो देखो, एक तो तरीका, एक कॉन्सेप्ट आपके सामने आ रहा है, बिल्कुल सही जवाब आ रहा है SSC लवर, हाँ आर के, बिल्कुल, दर्शन, प्रशांत त्रिवेदी, हाँ विनय, सभी लोग का आंसर बिल्कुल ठीक। चलो देखो यहाँ पर, यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो आठ का स्क्वायर और प्लस कितना कर दें तो आ, सात, तो आठ का स्क्वायर कितना होता है चौंसठ और प्लस सात कर देंगे तो कितना हो जाएगा छः एक सात यानी इकहत्तर आ जाएगा। तो ऐसे ही तेरह का स्क्वायर और प्लस सात कर देंगे तो कितना हो जाएगा, तो वन सिक्सटी नाइन और प्लस सात कर देंगे तो वन सेवेंटी सिक्स हो गया। तो ऐसे ही दस का स्क्वायर और प्लस सात कर देंगे तो कितना हो जाएगा, तो सौ और प्लस सात कर देंगे तो एक सौ सात आ जाएगा, एक सौ सात आ जाएगा। क्या हो जाएगा मेरे शेरों, ऑप्शन नंबर डी एक सौ सात हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइएगा। नंबर सीरीज का क्वेश्चन है, आप लोग इसे देखिए, समझिए और बताइए इसका क्या रिस्पॉन्स बनेगा। बहुत ध्यान से क्वेश्चन को आप लोग देखा करो और अप्रोच करने की कोशिश किया करो। जब तक आप अप्रोच नहीं करोगे तब तक क्वेश्चन आपसे सॉल्व नहीं होंगे। ठीक है, चलिए देखिए और बताइए।
मेरा भी 107 आ गया, चलो अच्छी बात है। हाँ नैन्सी, आर के, डी पी, शिवम, कल्पना, हाँ सोनू पांडे, करुणा, हाँ जी बिल्कुल, सचिन, जल्दी से निकालिए। अब यहां पर देखो तो टाइम अप हो चुका है आप लोग का, 69 आएगा, मेजॉरिटी कह रही है कि सर 69 आएगा, देख लेते हैं 69 है या नहीं है। तो देखो 98, 94, उसके बाद 85, फिर अगला है और देन 44 है। यहां पर देखने की कोशिश करते हैं, समझिएगा सभी लोग, ठीक है। 98 से 94 माइनस 4, 94 से 85 की अगर हम बात करें तो माइनस का 9, तो देखो 2 का स्क्वायर, 3 का स्क्वायर और 4 का स्क्वायर, यानी 16 माइनस कर दें, 16 माइनस कर दें, 15 में से 9 6 गया 9 आ जाएगा, 15 में से 6 गया 9 आ जाएगा, यहाँ कितना आ जाएगा 7, 7 में से 1 गया 6, यानी 69 आ जाएगा। क्लियरली दिखाई दे रहा है और आपका आंसर भी हो जाएगा। अब यहाँ से देखो तो यहाँ से 5 का स्क्वायर यानी 25 माइनस हो रहा है, 5 का स्क्वायर यानी 25 माइनस हो रहा है, ठीक है। चलो next question, direction and distance, दिशा और दूरी जिसे हम लोग कहते हैं। क्वेश्चन आपके समक्ष है, आपके सामने आ चुका है, जल्दी से निकालिए। हाँ चलो, हाँ खुश रहो बेटा पलक। चलिए अब आ जाइए डायरेक्शन और डिस्टेंस के क्वेश्चन के ऊपर। किसकी है? डायरेक्शन और डिस्टेंस। बोला है श्रीमान एक्स उत्तर की ओर 75 मीटर चले, कोई मतलब मिस्टर एक्स है, उत्तर यानी नॉर्थ की तरफ कितना चले 75, 75 मीटर चले। फिर वह बाईं ओर मुड़े और 25 मीटर चले, फिर वो बाईं ओर मुड़े और कितना चले मेरे दोस्तों 25 मीटर चले। वह पुनः बाईं ओर मुड़े और 80 मीटर चले, वह पुनः बाईं ओर मुड़े और 80 मीटर चले, 75 और 5, 80 मीटर चले। फिर से दाईं ओर मुड़े और 45 डिग्री का कोण मुड़े, मतलब अब यहां से ना राइट मुड़ने की जब बात हुई तो 45 डिग्री के एंगल पर हुई, यहां पर जब राइट मुड़ने की बात हुई तो 45 डिग्री के एंगल पर हुई, दिस वन। और अंत में वे किस दिशा में चल रहे थे, तो 45 डिग्री जब वो क्लॉकवाइज, देखो ना राइट की बात किया है, जैसे मैं अगर यहाँ पर स्टैंड करूं आपके सामने तो मेरा राइट हैंड ये है, तो राइट हैंड 45 डिग्री ऐसे मुड़ेगा, इतना सा, इतना मुड़ जाएगा तो 90 डिग्री हो जाएगा। तो 45 डिग्री मुड़ना था तो 45 डिग्री मुड़ गए, 45 डिग्री क्या हुआ मुड़ गए। तो अब ये कौन सी डायरेक्शन में जा रहे हैं, तो ये जा रहे हैं आपका this is south and this is west, south west यानी दक्षिण पश्चिम, दक्षिण पश्चिम दिशा में जा रहे हैं। देख लो सब लोग, देख लो क्या यही आएगा, नॉर्थ वेस्ट कैसे आएगा बेटा, उसने पूछा है अंत में वह किस दिशा में चल रहे थे।
देखो सबका आंसर गलत आया। हम्म, समझ गए, सबने आंसर गलत किया है यहां पर। चलो अगले क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग की स्क्रीन पर है, जल्दी से निकालिए। हम्म, सही था ना आपका, चलो डन है। हाँ, राइट लेफ्ट में कंफ्यूज हो गए तुम लोग। तुम लोगों ने पता है क्या शुरू किया, मैं बताता हूँ। तुम लोगों ने यहां से टाइम अप हो जाए, ये देखो तुम लोगों ने यहां से राइट में 45 डिग्री मोड़ दिया, तभी तुम लोग का नॉर्थ वेस्ट आ रहा था। अरे अकल के दुश्मनों, जिस डायरेक्शन में तुम्हारी नाक होती है वहां से एंगल शुरू होता है, तो यहां से एंगल शुरू होगा, तो यहां से 45 डिग्री, 90 डिग्री, 135 डिग्री, 180 डिग्री ऐसे चलता है। चलो आई बात समझ में। और जबकि <coughs> वो पर्सन अभी यहां देख रहा है, तो यहां से 45 डिग्री दाएं मोड़ दो, ये इसका दायां हाथ है, ये इसका बायां हाथ है, तो 45 डिग्री दाएं ये मोड़ दिया तो ये आया था। यही तभी तो तुम लोग की गलती हुई है, इसमें तुम्हारी गलती नहीं है, तुम्हारे हाथ की गलती है। चलो M A N S I O N, इसको बोला है L C K W D U और जी, ये रहा। यहां पर देखिए और बताइएगा, ठीक है। तो अगर हम लोग यहां पर देखने की कोशिश करें तो तेरह से तेरह से बारह माइनस एक प्लस दो, यहां देखो माइनस तीन, यहां देखो प्लस चार, यहां देखो माइनस पाँच, यहां देखो प्लस छः और यहां देखो माइनस सात, तो यानी प्लस ऐसे चल रहा है। तो F A F A L C O N, यहां पर बोला है माइनस एक प्लस दो माइनस तीन प्लस चार माइनस पाँच और प्लस छः, ऐसे चल रहा है, ठीक है। तो यहाँ देखो एफ में से एक चला जाएगा, ई आ जाएगा, ए में दो जोड़ दोगे सी हो जाएगा, बारह में से तीन चला जाएगा, बारह में से तीन चला जाएगा नौ, हाँ चार और तीन सात यानी जी, पंद्रह में से पाँच चला जाएगा, पंद्रह में से पाँच चला जाएगा कितना हो जाएगा दस यानी जे, और चौदह और छः बीस यानी टी, ये रहा। तो E C I G J T, E C I G J T यानी ऑप्शन नंबर ए आ रहा है। क्लियर है यही वाला, ए वाला, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग की स्क्रीन पर है, ऑल का कोड निकालना और बताना है, जल्दी से निकालिए। सब लोग मिलकर के एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए और लाइक कर दीजिए। और हाँ, कल आप लोग को 10 बजे वाली क्लास में मैं आपको पढ़ाऊंगा ऑर्डर और रैंकिंग का टॉपिक, तो सब लोग ऑर्डर रैंकिंग के टॉपिक से जरूर जुड़िएगा कल क्लास में, ठीक है। हाँ बिल्कुल।
यहां आ जाओ, ऑल की बात जब हम लोग करते हैं, यहां पर देखिएगा, जब हम ऑल की बात करते हैं, जब हम किसकी बात करते हैं, ऑल की बात करते हैं, तो ऑल की जब हम बात करते हैं तो ऑल देखो कहां पर दिया हुआ है, how will, हाँ हाँ इसमें भी नहीं, इसमें भी नहीं, ये रहा R R fine fine, K I M K I M S E S E, तो ये हो जाएगा are you. All का क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, are you. हाँ चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाओ, निकालिए और बताइए इसका क्या रिस्पॉन्स आएगा। जी बेटा चलो देखो यहां पर, यहां पर अगर हम लोग देखें तो 77, 78, 74, 83, 67, अगला 77, 78। तो अब कैसे करें देखो, या तो हम यहीं प्लस एक माइनस चार, यहां देखो यहां पर कितना हो जाएगा छः तीन नौ प्लस नौ, यहां देखो माइनस का कितना कर रहे हो तो तेरह में से सात गया छः, ये देखो सोलह, तो एक का स्क्वायर, दो का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर, चार का स्क्वायर, अब पांच का स्क्वायर कर देंगे तो यहाँ पर प्लस का पच्चीस हो जाएगा। तो पच्चीस का मतलब सात और पाँच बारह का दो, फिर एक हासिल लग गया, सात और पाँच बारह का दो, फिर एक हासिल लग गया, छः दो आठ और एक नौ, नाइन्टी टू हो जाएगा। क्या हो जाएगा मेरे दोस्तों, नाइन्टी टू हो जाएगा डी, नाइन्टी टू हो जाएगा डी। क्लियर है? चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। डॉग को अंग्रेजी वर्णमाला में ये कहा गया है, काऊ को ये कहा गया है, तो रॉट को आर ओ टी। हम्म बेटा अगर आपने ट्वेल्थ पास कर रखी है तो अभी आने वाला है सत्तर तारीख को एसएससी जीडी का फॉर्म, आप एसएससी जीडी की तैयारी भी कर सकते हो क्योंकि उसमें दसवीं मांगा जाता है, ठीक है। और उसके बाद आपका जब आएगा सीजीएल सीएचएसएल दोबारा, अभी सीएचएसएल के भी फॉर्म डेट है, चार तारीख लास्ट डेट है, तो जाके सीएचएसएल का फॉर्म भी अभी भर लो। जल्दी से निकालो और बताओ।
बताइए जल्दी से। चलो यहां आ जाओ, इधर देखो, डी ओ और जी, डॉग को क्या बोला है, सी और ई, डी ओ और जी, ये हो जाएगा सी और ई। उसके बाद देखो ये हो जाएगा एन और पी, एफ और एच, सी से डी, डी से ई, मतलब C D E N O P F G H. तो ऐसे पूछा है आर ओ और टी, तो क्यू आर और एस, ठीक है, हाँ, आ, उसके बाद एन ओ और पी, फिर एस टी और यू, ये रहा Q S N P, Q S N P, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है। आपका आंसर डी वाला बन जाएगा, आपका आंसर डी वाला बन जाएगा, आपका आंसर डी वाला बन जाएगा। क्लियर है? चलो अगला क्वेश्चन सिलोलिज्म, न्याय निगमन का नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है मेरे दोस्तों, निकाल करके बताइए क्या आंसर बनेगा इस क्वेश्चन का, बताइए जल्दी से। जी जी बताइए बिल्कुल, हाँ निधि बिल्कुल जल्दी से बताओ। सोनू, मिस शोभा, हाँ जी शोभा कुमारी, बबलू, छोटू, सुनील, अश्विन कुमार। SSC जेई की बेटा तैयारी जो होती है वो आपके <coughs> आ, गेट अड्डा पर होती है, ठीक है जी। इधर आ जाओ। All bean bag are chairs, all bean bag are chair, all chair are couches, all couches are sofa.
पहला बोला है सम सोफा और काउचेस, देखो सीधी सी बात है, सम सोफा और काउचेस हमेशा सही होगा, हमेशा, क्योंकि ऑल का केस जब होता है मेरे दोस्तों तो चाहे आप अंदर से बाहर जाओ तो ऑल भी सही होता है, ऑल भी सही होता है, और ऑल भी सही होता है और सम भी सही होता है, ठीक है। ऐसे बाहर से अंदर आओ तो केवल क्या सही होता है, सम। तो दोनों ही कंडीशन में सम राइट होता है, चाहे आप जब बता रहे हो, ठीक है। हाँ, some couches are bean bag, तो some couches are bean bag ये वाली बात भी बिल्कुल ठीक है। All couches are bean bag, all couches are bean bag ये वाली बात बिल्कुल गलत है। तो आपका आंसर पहला और दूसरा फॉलो कर रहा है, यानी ऑप्शन नंबर बी आ जाएगा। क्या आप लोग का आंसर ऑप्शन नंबर बी आ रहा है? एक बार जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए कि क्या आप लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर बी आ रहा है। जी क्लियर हो गया? हाँ, इंजीनियर्स अड्डा, हाँ गेट अड्डा बोला मैंने, इंजीनियर्स अड्डा पर होती है। हाँ डीआरडीओ का हो जाएगा बेटा, बिल्कुल हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। हाँ चलो यहां आ जाओ। <clears throat> नॉर्मल को बोला है D I P K R O C L U S T E R cluster. यहां पर देखिए, अगर हम लोग यहां पर देखने की कोशिश करें तो कैसे रिस्पॉन्स बनेगा ये देखना है। तो देखो अगर हम थोड़ी देर के लिए देखें, एल से अगर हम बारह और तीन पंद्रह, तो लेकिन हम बारह से पंद्रह जोड़ सकते हैं, लेकिन बाकी तो नहीं जोड़ सकता ना। अब देखो यहाँ पर क्या हो रहा है, क्या नकल मार सकते हैं हम लोग? तो देखो सी सी एल, एल के नीचे ओ आ रहा है, तो एल के नीचे अगर हम ओ लिखते हैं तो एक ऑप्शन में आ रहा है। उसके बाद देखो यू है नहीं, दूसरा भी है ना वर्ड, ये देखो S O U N D, sound को क्या बोला है, जी के आर पी और एक्स। तो ओ का देखो, ओ का यहाँ आई था वहां के, इसका मतलब ये वाली बात तो नहीं चल रही है। इसका मतलब चीटिंग वाला अगर हम सोच रहे हैं तो चीटिंग वाला तो कोई कॉन्सेप्ट यहाँ पर नहीं चल रहा है। अब जब चीटिंग वाला नहीं चल रहा है तो कौन सा चल रहा है वो आपको देखना है और बताने की कोशिश करनी है। निकालिए और बताइए तो <coughs> जल्दी से बताओ मेरे शेरों। हम्म सी बी, चलो अच्छा देखो यहां पर, हम्म चलो हम्म चलो अंशु पटेल देखो, देखो यहां पर ना क्या किया गया है। अगर हम लोग ये सोचे कि हमारा आंसर सीधा सीधा आएगा तो हम बिल्कुल गलत सोच रहे हैं। देखो यहाँ होना क्या है, सुनो अब इसका लॉजिक समझा देता हूं आपको। N O R M A L normal था, पहले इसको इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज करो, इंक्रीजिंग ऑर्डर में क्या कर दो, अरेंज करो। तो सबसे पहले आएगा ए, ए के बाद क्या आएगा, ए के बाद आएगा एल, एल के बाद क्या आएगा, एल के बाद आएगा एम, एम के बाद आएगा एन, एन के बाद आएगा ओ और फिर आर, ये रहा। अब उसके बाद देखो तो ए से डी प्लस तीन, बारह से नौ माइनस तीन, तेरह और तीन सोलह माइनस तीन, प्लस तीन और माइनस तीन। तो अब ऐसे यहाँ देखो तो सबसे पहले आएगा सी, उसके बाद आएगा ई, ठीक है, क्योंकि हम इसको अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में अरेंज करेंगे पहले। तो पहले सी आया, फिर आया ई, सी और ई, उसके बाद देखो, उसके बाद आप लोग का आएगा एल, उसके बाद आपका आएगा एल, उसके बाद क्या आ जाएगा आपका आर, उसके बाद आर, फिर एस, फिर टी, फिर यू। अब यहाँ देखो प्लस तीन माइनस तीन प्लस तीन माइनस तीन प्लस तीन माइनस तीन और प्लस तीन। तो यहाँ देखो सी प्लस एफ ए हो जाएगा, इसमें से गया एफ और बी, एफ और बी इसमें आ रहा है और किसी ऑप्शन में नहीं है। आपका आंसर ना चाहते हुए भी एक है और आप सब लोग आंसर सी बता रहे थे कमेंट बॉक्स में। अब बताओ कि आप लोग का आंसर सी कैसे लगाया जाए। हाँ ए डब्ल्यू टी पी ओ का बेटा आ तो गया निधि, हाँ हाँ गुड बेटा श्रेया गुप्ता, समझ में आई बात। यानी इस ऑर्डर में एफ बी और आप बाकी आगे ऐसे चेक कर दो, ओ आ जाएगा, ओ आ जाएगा, वी, क्यू और एक्स आ जाएगा। क्लियर है? चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाओ, नेक्स्ट क्वेश्चन निकालिए और बताइए। ब्लड <coughs> रिलेशन, खूनी रिश्ता, सबका जय माता दी हुआ है सबका। चलो सब लोग मिलकर के एक बार सेशन को लाइक कर सकते हो अगर आप लोग चाहो तो, सारे लोग मिलकर के एक बार सेशन को लाइक कर सकते हैं अगर आप लोग चाहें तो, लाइक कर दीजिए सभी लोग, ठीक है। चलिए हाँ, chsl का एग्जामिनेशन मार्च में दिया गया है अभी तो, हाँ चलिए।
दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का पेपर बेटा अभी अब वैकेंसी दिल्ली पुलिस देगा, तो अब दिल्ली पुलिस नोटिफिकेशन कब देता है ये तो दिल्ली पुलिस ही जाने, क्योंकि अभी तक उसकी तरफ से कोई भी हाँ आ, सर्कुलर नहीं है। चलिए यहाँ पर देखते हैं, W and K at the rate C percentage Z percentage P, तो जेड के से कैसे संबंधित है ये बताना है। चलो यहां उधर देखो, ध्यान से देखना। एंड का मतलब क्या बोला है, एंड का मतलब ए बी की मदर है, इसका मतलब डब्ल्यू मम्मी है किसकी, के की। एट the rate का मतलब क्या है, ए बी का भाई, यानी के भाई है किसका, सी का। परसेंटेज का मतलब क्या है, ए बी का बेटा, यानी सी बेटा है किसका, जेड का। तो ये दोनों भाई भाई, ये मम्मी, तो ये क्या हो जाएंगे, पापा, शादी करा दो। परसेंटेज का मतलब क्या हो जाएगा, अगेन ए बी का बेटा, इसका मतलब जेड बेटा है पी का। अब आपसे पूछा है then how is Z related to K, how is Z related to K, तो Z is the father of, Z is the father of, Z is the father of K, Z is the father, यानी पिताजी हैं आपके जेड, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाइए, निकालिए और बताइए इस क्वेश्चन का क्या आंसर बनेगा। जल्दी से निकाल करके बताएंगे सभी लोग। हम्म चलो जल्दी से निकालो और बताओ तो। हाँ चलो ए आएगा श्योर, आ जाओ देखते हैं ए आंसर है या नहीं है। इधर आओ, आपसे यहां पर बोला है answer A N S W E R, A N S W E R, answer. Answer को क्या कहा गया, ध्यान से देखिए, आंसर को कहा गया A S N, A S और एन, फिर उसके बाद E W R, E W और आर, उसके बाद L A W Y E R, L A W Y E R, ठीक है। यहां पर देखिएगा तो एन और एस, ई और डब्ल्यू और आर और आर, ठीक है। तो अब ऐसे ही लॉयर वाले में देखो तो क्या हो रहा है, इसको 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 ऐसे, तो एल डब्ल्यू और ए, इसके बाद यहाँ वाई और यहाँ आर ई, क्या यही है? देखो यही हो रहा है, देख लो। तो हम्म तो देखो यहाँ पर बीच में अच्छा नहीं किया, सॉरी सॉरी बीच में नहीं किया है, वाई ई आर है, तो बीच में यानी ई वाई और आर को लास्ट में, लास्ट में ये रहा L W A E Y, L W A E Y R, यानी ऑप्शन नंबर ए आ रहा है। <coughs> ऑप्शन नंबर क्या आ रहा है मेरे दोस्तों, ए आ रहा है, क्लियर है? चलो ऑप्शन नंबर ए आ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग की स्क्रीन पर आ चुका है, निकालिए और बताइए क्या आंसर आएगा। बहुत अच्छे तरीके से वहां जो नंबर मिसिंग है वो निकाल करके बताना है, क्या आंसर आएगा। <laughs> बिल्कुल सोनू जैसे तुमने ये वाला दिया है यही है, बिल्कुल ऐसे ही। हाँ हाँ बेटा इस साल आएगा आपका, ये तय है, बट कब आएगा ये अभी मैं श्योर नहीं कह सकता, इसीलिए मैं कोई भी सेशंस अभी आरपीएफ या रेलवे या पोस्ट ऑफिस की वैकेंसी पे नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि अभी मेरे तक कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है। जब इंफॉर्मेशन आई थी तो आपके सामने साझा कर दी थी आपके साथ। बिना इंफॉर्मेशन के मैं आपके समक्ष कोई भी वीडियो नहीं देता हूँ। जब मेरे पास कोई इंफॉर्मेशन होती है मैं तभी आपके समक्ष वीडियो बनाता हूँ, ठीक है ना। हाँ अभी ना तो मेरे को पोस्ट ऑफिस का कोई अपडेट मिला है, मिलेगा मैं आपको बता दूंगा, नहीं मिला है इसीलिए नहीं बता रहा हूँ, ठीक है। चलो आ जाओ यहाँ पर, यहाँ पर देखिए तो चार का स्क्वायर, छः का स्क्वायर, सात का स्क्वायर, नौ का स्क्वायर, ठीक है। तो चार का स्क्वायर और माइनस चार कर देंगे तो सोलह माइनस चार कर देंगे तो कितना आ जाएगा, बारह आ जाएगा। फिर छः का स्क्वायर और माइनस छः कर दें तो देखो, हाँ तो छत्तीस माइनस छः नहीं, अच्छा ओके, तो इसको माइनस कर दो, इसका स्क्वायर इसको माइनस, इसका स्क्वायर इसको माइनस, तो इसका स्क्वायर इसको माइनस, तो देखो नौ नम्मा क्या लाना है, नौ नम्मा कितना हो जाएगा इक्यासी, माइनस एक्स करेंगे और बराबर कितना हो जाएगा पिचासी, पिचहत्तर, तो इक्यासी माइनस पिचहत्तर कर दो तो एक्स की वैल्यू निकल के आ जाएगी, तो कितना हो जाएगा छः, एक्स बराबर कितना आ जाएगा मेरे दोस्तों छः आ जाएगा। यहाँ पर कितना आ जाएगा, नौ क्यों आएगा, पिचहत्तर लाना है ना, तो नौ का स्क्वायर तो इक्यासी होता है, <coughs> बहत्तर नहीं लाना है, पिचहत्तर लाना है। बहत्तर लाना होता तो हम इतना माइनस करते। हम्म, सब लोगों ने गड़बड़ कर दिया। चलो अगला क्वेश्चन, चलो ये तो कर लो, अगला ये बताओ। चलो चार में से तीन शब्द किसी एक निश्चित तरीके से एक समान है। चार में से आ, तीन शब्द किसी एक निश्चित तरीके से एक समान है और एक भिन्न है, एक अलग है, अलग वाला पहचानना है। चलो यहां आओ, देखो यहां पर बोला है आपसे निकास, दुर्बल, आनंद, ढीला। बताइए तो ए ड्रेन, एग्जिट। देखो एग्जिट करना, निकल जाना वो तो अलग चीज है, लेकिन कुछ लोग आनंद भी कह रहे हैं। हम्म बताओ बताओ सब लोग बताओ, ए आएगा सी आएगा, जल्दी जल्दी बताओ तो सभी लोग इसका क्या आंसर बनेगा, जल्दी जल्दी निकालिए और बताइए तो इसका क्या आंसर आएगा, जल्दी जल्दी। <coughs> आनंद, हाँ इसका आंसर आनंद हो जाएगा बेटा, आनंद, क्योंकि देखो ये फीलिंग है, आनंद क्या है, फीलिंग है, और बाकी कोई फीलिंग है क्या बताइए? नहीं, बाकी कोई फीलिंग नहीं होती है, तो इसलिए आपका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग की स्क्रीन पर आ चुका है, निकाल करके बताइए। नहीं, वॉवेल पर कोई क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो रहा है। सिलोलिज्म का अगला प्रश्न आप लोग की स्क्रीन पर दे दिया है मेरे दोस्तों, निकाल करके बताओ इसका क्या आंसर बनेगा। निकास मतलब एग्जिट हो गया एक तरीके से। हम्म हाँ चलो यहां आ जाओ। यहां पर देखो आपसे बोला है some lock are key, some lock are key, no key is chain, no key is chain, all all spring are chain, all spring are chain, ये रहा। तो पहला बोला है some key are spring, some key are spring, ये वाली बात बिल्कुल गलत है। No key is spring, no key is spring, ये वाली बात बिल्कुल सही है, क्योंकि देखो यहां पर बोला है all spring are C N ये, इसलिए नो की is spring बिल्कुल सही है, और no lock is spring, no lock is spring, ये वाली बात बिल्कुल गलत है। तो आपका answer only second follow option B चला जाएगा, only second follow option number B चला जाएगा। क्लियर है? चलो अगला क्वेश्चन इसमें से निकालो कौन सा वाला अलग है। बोला है चार लेटर्स दिए गए हैं, उसमें से एक अलग है, वो कौन सा है वो निकाल करके बताना है, जल्दी से निकालो। <coughs> अगेन जेएमडी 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 आज बहुत हो रहा है तुम लोग का जी, बताइए जल्दी से। कुछ नहीं दिख रहा है, साफ साफ दिख रहा है सब कुछ, बिल्कुल क्लियर। हाँ नहीं बेटा, लग रही होती तो हमने कपड़ा पहन रखा होता जी, असल बहुत सारी लाइट जलती है ना। चलो यहाँ पर आओ, यहाँ पर अगर हम देखें तो 11 से 15 यानी चार जोड़ा, 14 और 4 18, 5 और 4 9, 1 और 4 5 यानी सब में प्लस चार हुआ। उसके बाद 15 4 19 प्लस चार, अट्ठारह और तीन इक्कीस, पाँच और चार नौ और नौ और चार तेरह, तो आपका आंसर this one सी वाला बन जाएगा। बाकी सब में प्लस चार प्लस चार की सीरीज दिखी, हमने आगे चेक ही नहीं किया फिर, तो हमारा इतने से ही आंसर बन गया। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, इसमें से कौन सा वाला ऑड है, अलग है, निकाल करके बताइए और आंसर क्या बनेगा वो भी बताइए आप लोग। नहीं नहीं बेटा, बाईलैंग्वेज क्वेश्चंस आते हैं SSC के एग्जाम में, ठीक है, हाँ बाईलैंग्वेज क्वेश्चंस आते हैं आपके SSC के एग्जाम में। अब यहाँ देखो 6 से 26 बनाना है, 8 से 34 बनाना है, 5 से 25 बनाना है और 7 से 30 बनाना है। कैसे बनेगा आपको निकाल करके बताना है, कैसे बनेगा आपको निकाल करके बताना है। <clears throat> देखो 6 से 26 बोला था, क्या हम ऐसा कह सकते हैं 6 गुणे चार प्लस दो कर दे तो 6 चौके कितना हो जाएगा 24 और प्लस दो कर देंगे देखो 26 आ जाएगा। आठ गुणे चार प्लस दो, आठ चौके बत्तीस और दो देखो चौंतीस आ जाएगा। पांच गुणे चार प्लस दो कर देंगे तो बीस और प्लस दो कर देंगे तो बाईस आ जाएगा। यहाँ देखो सात गुणे चार और प्लस दो कर देंगे तो अट्ठाईस और प्लस दो कर देंगे कितना आ जाएगा तीस आ जाएगा, तीस आ जाएगा, क्या आ जाएगा तीस आ जाएगा। इसका मतलब है सब ठीक है लेकिन बी वाला सही नहीं है, सब ठीक है सब बन रहा है लेकिन बी वाला आंसर नहीं बन रहा है। चलो अगला क्वेश्चन, नंबर सीरीज का नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग की स्क्रीन पर आ चुका है, निकालिए और बताइए इसका क्या आंसर आएगा। हम्म चलो अगला क्वेश्चन, ये है नंबर सीरीज का क्वेश्चन। इकतीस है, सैंतीस है, इकतालीस है, तैतालीस है, और अगला क्या आएगा? इकतीस से सैंतीस छः आएगा, सैंतीस से इकतालीस चार आएगा, इकतालीस से तैंतालीस दो आएगा। फिर अगला क्या आएगा? देखो छः चार दो, तो अब क्या होगा? जीरो हो जाना चाहिए। हाँ बताइए क्या होगा? घटते जा रहे हैं ना, तो छः चार दो हो गया, तो अब क्या हो जाएगा? घट जाएगा। हम्म <coughs> क्या इससे आंसर बनेगा? बताओ। अगर हम ये सोचें जो हमने सोचा, क्या इससे आंसर बनेगा? नहीं, इससे कोई आंसर नहीं बनेगा। अगर आप गौर से देखो तो इसमें ऐसा लॉजिक ही नहीं है, इसका जो लॉजिक है वो डिफरेंस वाला है ही नहीं, वो डिफरेंस वाला वो डिफरेंस वाला है ही नहीं। जब आपका लॉजिक डिफरेंस वाला नहीं है तो कौन सा लॉजिक लग सकता है, ये मुद्दा था आप लोग का कि कौन सा लॉजिक बन के आपका आंसर आएगा। तो अगर आप गौर से देखने की कोशिश करो तो ये देखो इकतीस, उसके बाद देखो ये है सैंतीस, ये है इकतालीस, ये है तैतालीस। तो अगला वाला क्या होगा? प्राइम नंबर्स जानते हो तुम लोग? प्राइम नंबर जानते हो तुम लोग? प्राइम नंबर्स, प्राइम नंबर्स बोले तो अभाज्य संख्याएं, प्राइम नंबर्स बोले तो अभाज्य संख्याएं जानते हो? अभाज्य संख्याएं जानते हो? अभाज्य संख्याएं जानते हो? तो ये है अभाज्य संख्या। तो इकतीस के बाद सैंतीस, सैंतीस का इकतालीस, इकतालीस तैतालीस, तैतालीस के बाद अगला ना पैंतालीस कोई होता नहीं, उनचास होता नहीं है, सैंतालीस आपका आ जाएगा बी वाला। और ये लॉजिक आप में से बहुत कम लोगों के दिमाग में आ पाया था। पांच उम्मीदवार हैं समान पंक्ति में उत्तरोन्मुख यानी नॉर्थ फेसिंग करके बैठे हुए, पांच लोग हैं, निकालिए और बताइए। हम्म प्राइम नंबर बिल्कुल सही, क्रेजी ग्राय बिल्कुल सही, किट्टू आर के, हाँ जी, श्रवण, अमरेश पटेल, अमन कुमार, श्रवण, हाँ जी, Sudhir Tripathi, beauty of world, Monika Saroj, Pooja four, हाँ ठीक है, हाँ फोर सिस्टर लोग या क्या नाम था। चलो इधर देखिए नेक्स्ट। अब यहां पर अगर हम लोग देखने की कोशिश करें, पांच उम्मीदवार हैं, thank you बेटा पूजा, एक दो तीन चार और पांच, तो ये राइट हो गया और ये आपका लेफ्ट हो गया, इतना है। समान पंक्ति में उत्तरोन्मुख होगा, ठीक है। बोला है एन के के बाईं ओर बैठा है, अब हमें नहीं पता तो के के लेफ्ट में कौन बैठा हुआ है, के के लेफ्ट में कौन बैठा हुआ है, एन बैठा हुआ है, ठीक है। एल के और जे दोनों का निकटतम पड़ोसी है, एल जो है वो के और जे दोनों का निकटतम पड़ोसी है, एल जो है के और जे का निकटतम पड़ोसी है। यदि जे बाईं ओर से चौथे स्थान पर बैठा है, जे लेफ्ट हैंड से फोर्थ पर, तो एक दो तीन चार, ये कौन है, जे।
हम्म अब बोला है एल के और जे दोनों का निकटतम पड़ोसी, यानी एल जो है के और जे के बीच में आएगा, तो एल जो है वो के और जे के बीच में आएगा, हो गया। अब अगला है आपसे बैठा है, तब एन दाईं ओर से किस स्थान बैठा है, एन की। अब ये वाली लाइन के के लेफ्ट में कौन बैठेगा, एन, तो के के लेफ्ट में कौन बैठेगा, एन, तो बचा कौन है आपका, एल एम, एम बचा हुआ ये लो। अब उसने पूछा है तब एन के दाईं ओर एन, तब एन दाईं ओर से किस स्थान पर है, तो राइट से one two three four five, fifth from the right, आपका आंसर सी आ जाएगा, फिफ्थ फ्रॉम राइट आ जाएगा, दाएं से पांचवा आ जाएगा, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन आप लोग की स्क्रीन पर है, मिसिंग नंबर निकाल करके बताओ मेरे से, जल्दी से निकालो और बताओ इसका क्या आंसर आएगा, जल्दी जल्दी। अच्छा मिस तेजल, चलो देखते हैं यहाँ पर, यहाँ आ जाओ ए, देखो यहाँ पर, यहाँ पर आपसे बोला है अगर हम सब नंबर का स्क्वायर कर दें, नौ का स्क्वायर, बारह का स्क्वायर और पंद्रह का स्क्वायर, तो इक्यासी और प्लस एक सौ चौवालीस और ये दो सौ पच्चीस, तो देखो इन दोनों को जोड़े तो कितना आ रहा है, चार और एक पाँच, अट्ठारह, चौदह और आठ बाईस। इसका मतलब इन दोनों का स्क्वायर करके जोड़ दो तो आपका ये वाले का स्क्वायर आ जाएगा। तो ऐसे ही बारह का स्क्वायर, फिर यहाँ वाले नंबर x का स्क्वायर प्लस करेंगे तो कितना आ जाएगा, सैंतीस का स्क्वायर। सॉल्व कर दो, आपको मैंने हिंट दे दिया है, ठीक है। हाँ आप लोग को मैंने क्या कर दिया, हिंट कर दिया है। तो बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस और आप लोग सैंतीस का स्क्वायर करोगे तो वन थ्री सिक्स नाइन। तो देखो बारह का स्क्वायर कितना हो गया, एक सौ चौवालीस, और सैंतीस का स्क्वायर वन थ्री वन थ्री कितना हो जाएगा मेरे दोस्तों, सिक्स नाइन। तो इसको माइनस कर दोगे तो आप लोग का जो नंबर है उसका स्क्वायर निकल के आ जाएगा, that is thirty six. That is क्या हो जाएगा मेरे दोस्तों, हाँ बिल्कुल बारह सौ पच्चीस, थर्टी सिक्स नहीं, तो ये इसका जब हम डिफरेंस निकालेंगे देखो तो one three six nine minus one four four, तो ये देखो नौ में से चार गया पाँच, छः में से चार गया दो और तेरह में से एक गया बारह, तो बारह सौ पच्चीस, बारह सौ पच्चीस, पच्चीस आने का मतलब पैंतीस का हो जाएगा।
पैंतीस आएगा, छत्तीस गलत है, क्योंकि जैसे ही माइनस किया तो लास्ट में पाँच आ गया, और पाँच आपको पता है केवल पाँच के ही स्क्वायर में आएगा और बाकी में नहीं आएगा। चलो ये क्वेश्चन मैं आप लोग को एच डब्ल्यू देता हूँ इस क्वेश्चन को, और अगला एक क्वेश्चन और ये आप लोग को अभी बताना है, ये वाला अभी बताना है, निकालो। एक क्वेश्चन मैंने होमवर्क दे दिया, इस वाले को अभी बता दो, खत्म करते हैं, ठीक है। हम्म <coughs> आज इसको खत्म करते हैं, ठीक है। जल्दी से देखो और बताओ, और सभी दोस्त जल्दी जल्दी सेशन को शेयर कर दीजिए। और कल आप लोग का जो टॉपिक होगा दस बजे वाली क्लास में वो होगा ऑर्डर एंड रैंकिंग का। कौन सा टॉपिक होगा मेरे दोस्तों? ऑर्डर और रैंकिंग का टॉपिक चलेगा कल की दस बजे वाली क्लास में। तो सब लोग ऑर्डर रैंकिंग को बढ़िया बिल्कुल बेसिक से सीखने और क्वेश्चंस करने के लिए जरूर जुड़िएगा मेरे साथ। देखो यहाँ पर देखो तो दो सौ चालीस, फिर खाली, फिर एक सौ बीस, फिर चालीस और फिर दस और फिर दो। यहाँ देखो डिवाइडेड बाई पाँच, यहाँ देखो डिवाइडेड बाई चार, यहाँ देखो डिवाइडेड बाई तीन, यहाँ देखो डिवाइडेड बाई दो और यहाँ देखो डिवाइडेड बाई एक। तो ये हो जाएगा दो सौ चालीस, दो सौ चालीस। क्लियर हुआ? दो सौ चालीस। तो इस तरीके से आपका आंसर वही रहेगा, टू फोर्टी का टू फोर्टी ही रहेगा। समझ में आ गई बात? हाँ डन है। चलो तो आज की क्लास में इतना ही है। देखो आप लोग को पता है कि अगर आप लोग के सारे SSC के नए कैलेंडर्स आ चुके हैं, जब SSC का नया कैलेंडर आ चुका है तो आप लोग को करनी है बेहतरीन तरीके से तैयारी। तो आप लोग को जाना है अड्डा 247 की वेबसाइट पर, चले जाइए अड्डा 247 की वेबसाइट पर, यहाँ ऑल कोर्सेज पर चले जाइए, यहाँ SSC पे चले जाइए। और जैसे आप SSC पहुँचोगे, देखो आप लोग को पता है कि आप लोग का अभी SSC CHSL का एग्ज़ाम मार्च में है, तो आप लोग के पास पूरे के पूरे दो महीने का समय कंप्लीट है, ठीक है। या तो वो एग्ज़ाम होली से पहले होगा या बाद में, तो अब तो होली के पहले होने के चांसेस लग रहे हैं, या कि होली से पहले वो आपको खाली कर दें। तो CHSL पे गए बेटा। अब देखो आपका जो संजीवनी 2.0 बैच है, जो संजीवनी 2.0 बैच है, अब अगर आप चाहें तो आप फाइनल सिलेक्शन बैच से जुड़ सकते हैं। देखो फाइनल सिलेक्शन बैच जो हमारा है, हाँ ये देखो संजीवनी फाइनल सिलेक्शन बैच जो है आपका, ये आ, आपका तेरह तारीख से शुरू होने जा रहा है। अगर आप इस बैच से जुड़ते हैं, बारह महीने की वैलिडिटी है इस पर। बाय now पे चले जाओ और इस बैच का प्राइस देखिए, आपको बताऊं आपके लिए बहुत कम करा दिया है। वाई फोर सिक्स वन इस कोड को अप्लाई करना है। जैसे अप्लाई करोगे ये देखो नौ सौ उन्नीस दिखाई दे रहा है। और मैं आपको एक सजेशन दूं, आप लोग इसको ऐप से खरीद लेना। ऐप में आते हैं कॉइन्स, ऐप में क्या आते हैं मेरे दोस्तों? कॉइन्स आते हैं। ऐप में क्या आते हैं? कॉइन्स आते हैं। ऐप में क्या आते हैं? कॉइन्स आते हैं। तो ऐप में आते हैं कॉइन्स, तो उन कॉइन्स को इस्तेमाल करोगे तो ये आठ सौ पचास रुपये में ही आपको मिल जाएगा। अगले बारह महीने के लिए आपको टीयर वन की भी क्लास, टीयर टू की भी। और एक बात बताऊं, अभी CHSL है और मई में दोबारा CHSL आएगा। इसका मतलब एक साल के अंदर आप इसी क्लास का दो बार प्रयोग करके जुड़ सकते हो, अच्छे से अपनी प्रिपरेशन को कर सकते हो। तो इसलिए मैं तो सजेस्ट करूंगा आप संजीवनी बैच ले लो। लेकिन अगर आप चाहते हो कि नहीं सर हमें थोड़ा और टाइम मिले, तो उसके लिए सबसे अच्छा है कि CHSL पे गए तो महापैक ले लो। किसका, या तो CHSL का महापैक ले लो और या तो इस संजीवनी बैच को ले लो। लेकिन जब आप इस संजीवनी बैच को लोगे तो इसका प्राइस देखो, बाय नाउ पे गए, इसमें ये 24 महीने के लिए, लेकिन इसमें केवल आपको क्लासेस ही मिलेंगी जैसे संजीवनी बैच में इसमें मिलेंगे। तो ये आपका नाइन डबल एट एट पार लगभग सेम है, ठीक है, डन है। चलिए अगर मैं बात करने की कोशिश करूं, अगर आपने SSC का महापैक ले लिया, देखो अब MTS 17 जनवरी को फॉर्म आने वाला है, 17 जनवरी को, आज डबल वैलिडिटी समाप्त हो जाएगी, इसलिए सजेशन दे रहा हूं अभी तुरंत जाके आप MTS के महापैक से जुड़ जाओ। अभी प्राइस भी कम है, जैसे ही महापैक मतलब MTS का डेट आ जाएगा या फॉर्म आ जाएगा इसका प्राइस बढ़ जाएगा। Y461 लगाते ही देखो आप लोग का जो प्राइस है वो काफ़ी कम हो गया। ऐप से खरीदोगे तो साढ़े आठ सौ रुपये में आपको ये लगभग लगभग साढ़े आठ सौ रुपये के आसपास ये बैच मिल जाएगा महापैक का, किसका, MTS का, ठीक है, डन है। चलिए और लास्टली अगर मैं बात करने की कोशिश करूं, आपके पास अभी SSC में बहुत सारे एग्जामिनेशंस हैं, चाहे वो CGL हो, चाहे CHSL, GD, ISRO, बहुत सारे एग्जाम हैं। आप किसी भी बैच से जुड़ना चाहो, बस आप लोग को पता है क्या करना है। हाँ, अगर आपने ये महापैक ले लिया SSC का, तो इसमें देखो सारे exams CGL, CHSL, CPO, MTS, GD, steno, selection post, even Delhi police, Delhi police भी इसके अंदर इंक्लूडेड है SSC के में। तो बस बाय नाउ पे चले जाइए और यहाँ सिंपली आप मेरा कोड लगा दीजिए Y461, और अभी डबल वैलिडिटी चल रही है, हाँ Y461 अभी डबल वैलिडिटी चल रही है। ये देखो अगले दो साल के लिए बैच मिल जाएगा। इसमें आपको live class, test series, e book, everything, सब कुछ जो आपकी तैयारी में हेल्प करती है मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए फिर आज के लिए इतना रखते हैं, बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं कल आप लोगों से सेम टाइम पर। टॉप <coughs> टॉपिक होगा order and ranking. Thank you so much, bye bye, take care.